जरा सुनना। ये घटना है नोएडा की। कहां की है? नोएडा की, ठीक है। और ये चीज आपको सबको बतानी है, इसलिए जितने भी लोग हैं इस वीडियो की कट निकालना और इसको शेयर करना। कोरोना में लोग किस तरह से धोखा कर रहे हैं, ये हो रहा है। शायद नोएडा की है या दिल्ली के आसपास की है। वहां के हॉस्पिटल्स में क्या हो रहा है आपको पता है कि, और ये सिर्फ बात वहां से निकल के आई है और बहुत सारी जगह पर ऐसा हो रहा है, ठीक है। सो, दिल्ली के आसपास किसी हॉस्पिटल की ये घटना है, लेकिन बाकी जगह भी हो रहा है। अब हो क्या रहा है आपको सबको पता है कि कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं और जो कोरोना के पेशेंट है उनको इमीडिएटली वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है अगर उनकी सिचुएशन खराब हो जाती है तो, ठीक है। तो हॉस्पिटल में बेड ही नहीं है। अब जब भी आप कॉल करोगे हॉस्पिटल में बेड ही नहीं मिलते। अब बेड क्यों नहीं मिलते पता है? हॉस्पिटल वाले खुद, देखो ये मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूं, मैंने भी वीडियो देखी है और इनफैक्ट यूपी सरकार ने हॉस्पिटल्स खाली करवाए हैं, फेक बेड भरे हुए थे। फेक बेड मतलब सरकार ने क्या कर रखा है, सरकार ने आ, सारे हॉस्पिटल्स को ये रूल बना दिया है कि भाई तुम अपने हर एक बेड की जानकारी दोगे कि तुम्हारे बेड पर कौन है, क्योंकि हर कोई ये कह रहा है हमारे तो बेड फुल है, हमारे तो बेड फुल है। अरे तुम्हारे बेड फुल है तो फिर उनको रखेगा कौन? तब हर कोई हॉस्पिटल कह रहा है कि हमारे तो बेड फुल है। उन्होंने कैसे फुल किए पता है? फेक कोरोना पेशेंट को एडमिट करके बुला के ले आए, बोले तुझे पांच सौ रुपए देंगे पर डे के, हजार रुपए देंगे पर डे के, तू एडमिट हो जा। और उसको पांच सौ हजार रुपए कभी देखे नहीं होते, वो एडमिट हो जाता है। अब खेल क्या आप जरा समझना, आपको इससे क्या फायदा है? तो वो सरकार को तो दिखा रहे हैं कि हमारे यहां तो बेड फुल है ही नहीं, ताकि सरकार की तरफ से दबाव नहीं आए कि चलो इसको एडमिट करो, ठीक है। तो वो दिखाते रहते हैं फुल है, फुल है, फुल है। अंदर ही अंदर जब हॉस्पिटल में कोई ऐसा अमीर आदमी आता है जो ये कहेगा कि मैं तो एक दिन के एक लाख देने को तैयार हूं, डेढ़ लाख देने को तैयार हूं, मुझे बेड दिला दो, मुझे बेड दिला दो, तो उनके लिए ये लोग इमीडिएटली जो फेक बेड भरा हुआ है उसको खाली कराते हैं। और जो डेढ़ लाख रुपए दे रहा है उसको तो कितने दे रहे थे, पांच सौ रुपए पर डे के। अब ये डेढ़ लाख रुपए पर डे वाला उसको तुरंत कहता है भाई तू तो कोरोना नेगेटिव है, घर पे निकल ले। अब जो डेढ़ लाख रुपए दे रहा है उससे फीस भराते हैं, फटाफट से उसको शिफ्ट करते हैं उस पुराने बेड पे। ये धोखाधड़ी हो रही है, ये हालत है। और ऐसे सुनने।